Hey guys, it's Kartik back again with the new video. इस वाले वीडियो में हम एक छोटी सी ट्रिक के बारे में बात करेंगे जिससे हम किसी भी पब्लिक या फिर प्राइवेट इंस्टाग्राम अकाउंट की प्रोफाइल पिक को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके लिए हम कोई भी अलग से ऐप का यूज़ नहीं करेंगे। हम में से ज़्यादातर लोग टेलीग्राम का यूज़ करते हैं, तो इसी से ही हम सीखेंगे कि कैसे हम किसी भी इंस्टाग्राम अकाउंट की प्रोफाइल पिक को डाउनलोड करें। सो, सबसे पहले मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे चलता हूँ और मैं अपने ही अकाउंट की प्रोफाइल पिक आपको डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे किसी का ऐसे मतलब प्रमोशन नहीं करना चाहता। सो, मजाक की बात साइड में, सबसे पहले आपको उस इंस्टाग्राम अकाउंट का यूज़र नेम देखना है कि उस उस अकाउंट का क्या यूज़र नेम है। जैसे मेरा यहाँ पे ऊपर है दी kartiksaini, ये मेरा यूज़र नेम है अपने मेन इंस्टाग्राम अकाउंट का। सबसे पहले आपको उस बंदे का यूज़र नेम लेना है जिसकी प्रोफाइल पिक आप डाउनलोड करना चाहते हैं। फिर आपको टेलीग्राम पे जाना है, ऊपर सर्च बार है, यहाँ पे आपको टाइप करना है इंस्टाग्राम डीपी। जैसे ही आप टाइप करोगे, जो फर्स्ट वाला बोट है इसको यहाँ पे आपको ओपन करना है। रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अब ये यहाँ पे यूज़र नेम मांग रहा है कि किस यूज़र नेम की प्रोफाइल पिक आप यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना यूज़र नेम डाल देता हूँ। आप कोई भी अकाउंट के यहाँ पे प्रोफाइल पिक ले सकते हैं, चाहे वो पब्लिक हो या फिर प्राइवेट हो। तो यूज़र नेम डालने के बाद मैं सेंड करता हूँ और इसकी प्रोसेसिंग होने लगी है। आप देख सकते हो इसने कुछ ही सेकंड में मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट की प्रोफाइल पिक डाउनलोड कर दी है और नीचे आपको फॉलोवर फॉलोइंग भी दिखा रहा है। आप इस इमेज को ओपन करके थ्री डॉट पे क्लिक करके अपने फ़ोन में सेव भी कर सकते हैं। तो ये एक बेसिकली इंस्टाग्राम का बोट है जो आपकी प्रोफाइल पिक डाउनलोड करके दे सकता है और इसके लिए हमें कोई भी अलग से ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो प्ले स्टोर पे काफ़ी सारी ऐप है, काफ़ी सारी वर्क करती हैं, काफ़ी सारी नहीं करती, लेकिन ये एक अच्छा तरीका है। आप किसी भी पब्लिक या फिर प्राइवेट अकाउंट की प्रोफाइल पिक यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सो ये एक छोटी सी ट्रिक थी, I hope आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।